साथियों, इतने कम समय में वैक्सिन बनाना अपने आप में पूरी मानवता के लिए बहुत बड़ी उपलब्दी है, लेकिन इसकी अपनी सिमाये भी हैं। वैक्सिन बनने के बाद भी दुनिया के बहुत कम देशों में वैक्सिनेशन प्रारम हुआ और ज्यादा तर समरुद्ध देशों में ही शुरू हुआ। WHO ने वैक्सिनेशन को लेकर गाइडलेंज दी, वैज्यानिकों के वैज्यानिकों ने वैक्सिनेशन की रुप्रेखा रखी और भारत ने भी जो अन्य देशों की बेस प्राक्रिसिस थी, विश्व स्वास्त संगर्षन WHO के मानक थे, उसी आधार पर चरण बद तरीके से वैक्सिनेशन करना तहे किया। केंद्र सरकार ने मुख्यमंत्रियों के साथ हुई अनेकों बैठकों से जो सुझाओं मिले, संसत के विविन दनों के साथियों द्वारा जो सुझाओं मिले, उसका भी पूरा ध्यान रखा, इसके बाद ही ये तैय हुआ कि जिने कोरोना से ज़्यादा खत्रा है, उन्हें प्राथिक्ता दी जाएगी। इसलिए ही हेल्थ वर्कर्स, फ्रंट लाइन वर्कर्स, साथ वर्स के आयू से ज़्यादा के नागरिक, बिमारियों से ग्रत्री, पैटालिस वर्स से ज़्यादा आयू के नागरिक, इन सभी को वैक्सिन पहले लगनी शुरू हुई, आप कलपना कर सकते हैं कि अगर कोरोना की दूसरी वेव से पहले हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स को वैक्सिन नहीं लगी होती, तो क्या होता? सोचिये, हमारे डॉक्टर, नर्सिंग स्टाप को वैक्सिन ना लगी, तो क्या होता? अस्पतालों में सफाई करने वाले हमारे भाई बहनों को, एंबुलन्स के हमारे ड्राइवर्स भाई बहनों को वैक्सिन ना लगी होती, तो क्या होता? जादा से जादा हेल्थ वर्कर्स को वैक्शिनेशन होने की बज़त से ही वो निश्चिन्थ होकर दूसरों की सेवा में लग पाएं लाखों देश वास्यों का जीवन बचा पाएं लेकिन देश में कम होते कोरोना के मामलों के बीच केंद्र सरकार के सामने अलग अलग सुझाओ भी आने लगे बिन बिन मांगे होने लगी पूछा जाने लगा सब कुछ भारत सरकार ही क्यों तै कर रही है राज्य सरकारों को छूट क्यों नहीं दी जा रही है राज्य सरकारों को लॉकडाउन की छुट क्यों नहीं मिल रही है वन साइज दस नॉट फिट आल जैसी बातें भी कही गई दलिल ये दी गई कि सम्विधान में चुकी हेल्थ आरोग्य प्रमुक रूप से राज्य का विशय है इसलिए अच्छा है कि सब राज्य ही करें इसलिए इस दिशा में एक सुरुवात की गई भारत सरकार ने एक ब्रहत गाइडलाइन बना कर राज्यों को दी ताकि राज्य अपनी आवश्यक्ता और सुविधा के अनुसार काम कर सके स्थानिय स्थर पर कोरोना करिफ्य लगाना हो माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाना हो इलाज से जुड़ी व्यवस्ताएं हो भारत सरकार ने राज्यों की इन मांगों को स्विकार किया